अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहरुख और आज मैं आप लोगों को miui 8 के नए अपडेट 7.6.8 के बारे में बताऊंगा। दोस्तों ये अपडेट मिलनी थी फ्राइडे को, लेकिन थर्सडे से ही मिलने लगी है। तो 7.6.8 एक वीकली अपडेट है, डेवलपर अपडेट है, beta update है। अगर आप इसके व्हाट्स न्यू में जाएंगे तो देखेंगे कि ज़्यादा कुछ नहीं लिखा हुआ है, सिर्फ लिखा हुआ है कुछ फिक्सेस के बारे में। तो आइए देखते हैं कि 7.6.8 में क्या-क्या नया आया है। तो सबसे पहले लिखा हुआ है कि input method animation appears after when search bar is tapped. यह क्या है दोस्तों, तो अगर आप सेटिंग्स में जाते थे और यहाँ पे अगर टैप करते थे तो कभी-कभी जो है यहाँ पे कुछ अजीब तरह की एनिमेशन शो होती थी, तो उसे जो है फिक्स कर दी गई है और अब आप सेटिंग्स को अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद दूसरी चीज़ क्या है दोस्तों, तो fix talk back issues. Talk back जो गूगल का एप्लीकेशन है उसके साथ कुछ इशूज़ रहते थे तो वो भी फिक्स कर दी गई है। तो मैं xiaomi से कहना चाहूँगा प्लीज़ गूगल असिस्टेंट के इशूज़ को भी फिक्स किया जाए, वो अभी तक फिक्स नहीं हुई है। दोस्तों व्हाट्स न्यू में तो बस इतनी ही लिखी हुई है, लेकिन मैंने ढूंढ करके निकाला है कुछ नए नए फीचर्स जो कि मिली है इस 7.6.8 के अपडेट में। तो वो क्या क्या है दोस्तों, तो सबसे पहले ब्लूटूथ विजिबिलिटी को रिमूव कर दी गई है। मतलब कि अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे, ब्लूटूथ में जाएंगे तो यहाँ पे अब आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं, ब्लूटूथ और डिवाइस नेम। यहाँ पे पहले रहता था डिस्कवरेबल मोड, उसे हटा दी गई है और अगर आप इसे टैप करेंगे तो आप सिंपल ब्लूटूथ की कुछ सेटिंग्स को पा पाएंगे जैसा आपको पहले मिलता था। तो डिस्कवरेबल मोड को हटा दी गई है। अब आप ब्लूटूथ ऑन करेंगे तो हमेशा जो है आपका डिस्कवरेबल मोड में ऑन होगी। उसके बाद दूसरी चीज़ है कि कॉन्ट्रास्ट एंड कलर सेटिंग को चेंज कर दी गई है। तो अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे, उसके बाद डिस्प्ले में जाएंगे, उसके बाद कॉन्ट्रास्ट एंड कलर में जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि अब आपको कोई पिक्चर नज़र नहीं आता है। दोस्तों पहले यहाँ पे आपको एक पिक्चर नज़र आती थी और उसके बाद आपको स्लाइडर मिलता था वार्म स्टैंडर्ड कूल का, वो स्लाइडर भी हटा दी गई है। अब आपको सिंपली इस पर टैप करके आपको चूज कर लेना है जो भी कलर चाहिए, तो वो स्लाइडर और पिक्चर हटा दी गई है। नेक्स्ट चीज़ क्या है दोस्तों, तो शेड्यूल टास्क ऑप्शन को रिमूव कर दिया गया है। वैसे मैंने इस पर क्वेश्चन मार्क दिया है इसलिए क्योंकि कंफर्म नहीं है, हो सकता है कि ये बग भी होगा तो इसलिए वापस आ सकती है। तो शेड्यूल टास्क को जो है दोस्तों हटा दिया गया है अभी फिलहाल। अगर आप सिक्योरिटी ऑप्शन में जाएंगे तो नीचे देखते थे यहाँ पे आती थी शेड्यूल टास्क, अब देखेंगे दोस्तों कि शेड्यूल टास्क यहाँ पे है ही नहीं, तो उस ऑप्शन को क्या हुआ, हटा दी गई है कि बग है, अभी कुछ कंफर्म नहीं, लेकिन दोस्तों अभी तो फिलहाल इस रोम में नहीं मिलती है। उसके बाद अगली ऑप्शन है दोस्तों कि जो टाइम्ड मैसेज हटा दी गई थी, कहा जा रहा था कि काफ़ी ज़्यादा रैम लेती है, उस टाइम्ड मैसेज को यूज़र के रिक्वेस्ट पे वापस ला दी गई है। यानी कि अगर आप जाते हैं दोस्तों मैसेजिंग में और मैसेजिंग में जाने के बाद किसी को भी मैसेज खोलते हैं तो वहाँ पे दोस्तों देखेंगे अगर कोई मैसेज लिखेंगे तो प्लस पे टैप करने के बाद जो टाइम्ड मैसेज हटा दी गई थी, जो शेड्यूल मैसेज हटा दी गई थी, वो शेड्यूल मैसेज टाइम्ड मैसेज वापस आ गई है। तो अब अगर आपको किसी को बर्थडे विश करना है, टाइम्ड मैसेज ऑलरेडी सेट करना है, तब आप फिर से कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी फीचर थी जो हटा दी गई थी, लेकिन अब वापस आ गई है इस नए अपडेट के साथ। तो इसके लिए मैं कहूंगा कि xiaomi ने अच्छा काम किया इसे वापस ला करके, क्योंकि हमें इसकी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत थी।
उसके बाद दोस्तों जो फोल्डर साइज़ में प्रॉब्लम्स थे उसे भी फिक्स कर दी गई है। यानी कि अगर आप जाते थे फाइल एक्सप्लोरर में और उसके बाद यहाँ पे जाकर के किसी भी फोल्डर का साइज़ देखते थे तो वो हमेशा ज़ीरो बाइट बताती थी, लेकिन दोस्तों अब ये फिक्स कर दी गई। अब अगर आप डिटेल्स में जाएंगे तो यहाँ पे आपको फोल्डर की साइज़ बिल्कुल कैलकुलेट करके बताएगी किसी भी फोल्डर की। अब आपको पहले की तरह एरर नहीं देगी, ज़ीरो बाइट नहीं लिखेगी, अब आपको सही साइज़ बताएगी। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ हुई है दोस्तों, ये भी फिक्स कर दी गई है। उसके बाद ब्राउज़र में कुछ चेंजेस आए हैं। अगर आप मी का ब्राउज़र इस्तेमाल करते हैं तो आपको पता लग जाएगा कि क्या चेंजेस आए हैं। तो ब्राउज़र अगर आप खोलेंगे और उसके बाद यहाँ पे टैप करेंगे दोस्तों तो आपको कुछ नए ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि आपको मिलेगा रिड्यूस डेटा यूजेस का ऑप्शन। दोस्तों ये ऑप्शन जो है मेरे हिसाब से शायद नहीं थी, लेकिन अब इसे सामने कर दिया गया है। उसके बाद जो ये टूल्स था दोस्तों ये यहाँ पे था, अब ये टूल्स का जो ऑप्शन ऊपर में कर दिया गया है और यहाँ पे क्लिक करके अब आप एक्सेस कर सकते हैं। तो इस तरह से कुछ चेंजेस किए गए हैं ब्राउजर में। रिड्यूस डेटा यूसेज क्या है दोस्तों, तो ये जो है आपके इमेजेस, जो भी इमेजेस दिखाते हैं वेबसाइट पे उसे कंप्रेस कर देता है। तो अगर आप कोई भी साइट खोलेंगे तो मान लीजिए वो एक एम बी का साइट होगा, क्योंकि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा इमेजेस होंगे, तो कम से कम ये दो सौ तीन सौ के बी का साइट कर देगा, जिससे आपके इंटरनेट की डेटा जो है कम इस्तेमाल हो। तो ये यहाँ पे सामने में कर दिया गया है रिड्यूस डेटा यूसेज का ऑप्शन, पहले शायद सेटिंग्स के अंदर मिलती थी। उसके बाद दोस्तों और क्या है नया, तो आप देखेंगे इक्वलाइजर को जो है साउंड सेटिंग से रिमूव कर दिया गया है और अब आपको उसको अलग से ही सेटिंग से एक्सेस करना पड़ेगा। यानी कि अगर आप जाते हैं सेटिंग्स में और उसके बाद साउंड एंड वाइब्रेशन में जाते हैं तो पहले आपको सबसे नीचे में यहाँ पे मिल रहा था mi का हेडफोन का सेटिंग, अब उसे रिमूव कर दिया गया है और रिमूव करके यहाँ पे लगा दिया गया है। यानी कि एडिशनल सेटिंग में जाएंगे तो हेडफोन्स एंड ऑडियो इफेक्ट में जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिल गई है। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोगों ने कहा था कि ये हेडफोन एंड ऑडियो इफेक्ट की सेटिंग दो दो जगह से मिल जाती है, तो एक जगह से कहीं से रिमूव कर दिया जाए। तो xiaomi ने साउंड एंड वाइब्रेशन से इसे रिमूव कर दिया है और अब सिर्फ एक जगह है वो हेडफोन की सेटिंग। तो चलो दोस्तों ये भी सही है। उसके बाद प्रमोटेड ऐप्स को हटा दिया गया है फोल्डर पर से। मतलब कि अगर आप कोई भी फोल्डर खोलते थे अपने होम स्क्रीन पे तो यहाँ पे देखते थे दोस्तों, अगर आप नाम पे टैप करते थे तो यहाँ पे एक ऑप्शन देती थी प्रमोटेड ऐप की, लेकिन दोस्तों वो ऑप्शन अब नहीं मिल रहा है। वो प्रमोटेड ऐप ऑप्शन से क्या होता था दोस्तों कि जो भी आपके फोल्डर के अंदर ऐप है उसी से रिलेटेड कोई ऐप्स नीचे में प्रमोशन दिखाती थी, जो कि आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों वो ऑप्शन अब दे ही नहीं रहा। अगर मैं अब रीनेम कर रहा हूँ तो वो प्रमोटेड ऐप्स का जो ऑप्शन आ ही नहीं रहा, चाहे किसी भी फोल्डर में मैं ट्राई करूँ। तो ये चीज़ है दोस्तों जो कि हटा दी गई है। मैं कहूँगा एक अच्छा ऑप्शन किया उसे हटा करके, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा रैम लेती थी और काफ़ी ज़्यादा स्लो कर देती थी डिवाइस को। अब दोस्तों मैं बता दूं कि और भी मैंने कोई चेंजेस नए नहीं देखे हैं इसमें। मैंने कोशिश किया बहुत सारी चीज़ों को ढूंढूं, लेकिन और कुछ नए चेंजेस नहीं मिले हैं। लेकिन अगर आपने कोई नया चेंजेस इसमें ढूंढा है और आपको पता है तो प्लीज़ उसे कमेंट कर दें और कमेंट करके सबको इन्फॉर्म कर दें ताकि उन्हें पता चल जाए। तो दोस्तों मैं हूं शाहरुख और मुझे आज आप लोग को बताना था miui 8 के बीटा रोम 768 का फुल रिव्यू देना था कि वो कैसा है और उसका फीचर्स के बारे में समझाना था। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियोस पर लाइक एंड कमेंट कीजिए। Thank you.